दोस्तों suzlon energy की बात करें, suzlon energy ने मार्च महीने में अपने शेयर होल्डर्स की मीटिंग बुलाई थी और जिसमें वोटिंग रखी गई थी। अब इस वोटिंग का रिजल्ट आ चुका है और स्पेशल रिजोल्यूशन प्लान के तहत जो प्रस्ताव रखा गया था उसको पास किया गया है। तो पूरे उस प्रोसेस को हम समझने की कोशिश करेंगे। और दूसरी तरफ देखें तो suzlon energy की ऑर्डर बुक बहुत मजबूत है, लगातार इनको बहुत अच्छे ऑर्डर मिल रहे हैं। यानी लगातार देख सकते हो कि बड़े बड़े जो कॉर्पोरेट हाउस है वो suzlon energy को इस समय ऑर्डर दे रहे हैं। और सुजलॉन का जो बिजनेस मॉडल है वही इस समय काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद हो रहा है सुजलॉन के लिए, क्योंकि सुजलॉन जमीन अधिग्रहण से लेके आप देख सकते हो विंड टर्बाइन इंस्टॉल करके उसको life time maintenance service provide करते हैं। और इसी वजह से जो भी इन्वेस्टर इस सेक्टर में आ रहे हैं वो सुजलॉन के साथ में बिजनेस टाइप कर रहे हैं। दूसरी तरफ देखें तो अभी भी ग्रीन एनर्जी सेक्टर के लिए बहुत सारे चैलेंजेस है, उसको लेकर यहाँ पे एक रिपोर्ट निकल कर आ रही है कि भले ही इंडिया ने बहुत कुछ अचीव किया लेकिन अभी भी आने वाले समय बहुत सारी प्रॉब्लम बाकी है, जिसका किस तरह से रास्ता निकाला जा सकता है उसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। और suzlon energy कितनी मजबूत हो चुकी है, क्या आने वाले समय में सुजलॉन में शानदार तेजी का दौर शुरू होगा। वैसे जिस हिसाब से कंपनी काम कर रही है उस हिसाब से इसकी प्राइस नहीं है, प्राइस बहुत नीचे, क्योंकि एक समय स्टॉक की प्राइस चार सौ के आसपास थी, इस समय ये वन डिजिट में स्टॉक है। तो क्या आने वाले समय ये स्टॉक थ्री डिजिट में जा सकता है? इन सारी बातों को समझने की कोशिश करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। जो इन्वेस्टर इसमें इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं वो काफ़ी समय से परेशान भी है, क्योंकि एक बार इसने थर्टीन का ही बनाया, उसके बाद में स्टॉक उस लेवल को टच नहीं कर पाया। लोगों को समझ में नहीं आ रहा कि क्या किया जाए, लेकिन फिर भी एफ I यहाँ पे जम के खरीदारी कर रहे हैं, उनका निवेश काफ़ी ज़्यादा है। तो इसका रीज़न क्या है, इन सारी बातों को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले suzlon energy के फ्राइडे के कारोबार की बात करें, स्टॉक की क्लोजिंग आठ पॉइंट तीन पाँच पर रही, जहाँ पे एक पॉइंट आठ तीन परसेंट की हमें तेजी देखने को मिली, यानी लगभग दो परसेंट की तेजी। और आप देख सकते हो कि पिछले दिनों ये स्टॉक एट के नीचे चला गया था, लेकिन आप समझ सकते हो कि जब भी एट के नीचे आता है बहुत जल्द इसको फिर से एट का सपोर्ट मिलता है। ये बहुत मजबूत सपोर्ट है और इसी के आसपास ये ट्रेड कर रहा है, यानी आने वाले समय पॉजिटिव माहौल बनने की संभावना बहुत ज़्यादा है। अब यहाँ पे एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। suzlon energy ने एक्सचेंज को जानकारी दी है, उन्होंने जो यहाँ पे वोटिंग रखी थी उस वोटिंग का रिजल्ट आ चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि सत्ताईस मार्च को कंपनी ने शेयर होल्डर के लिए पोस्टल बैलेट के माध्यम से वोटिंग के लाइन खोले थे, उसमें वोटिंग आ चुका है, उस वोटिंग का रिजल्ट भी आ चुका है। एक स्पेशल रिजोल्यूशन प्लान के तहत देख सकते हो कि अपॉइंटमेंट थी मिस्टर गौतम दोषी की, जो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर है सेकंड टर्म के लिए, और ये जो नोटिस है सत्ताईस मार्च को दिया गया था, जिसमें आप देख सकते हो कि अब इसका नतीजा आ चुका है, जिसमें आप देख सकते हो कि जो अपॉइंटमेंट है मिस्टर दोषी की उसको शेयर होल्डर के माध्यम से उसको पास कर लिया गया है। शेयर होल्डर ने उनके फेवर में फैसला दिया है, यानी आप समझ सकते हो कि जो शेयर होल्डर के लिए अभी भी देखें तो उनका जो नज़रिया है पॉजिटिव बना हुआ, उन्होंने पूर्ण बहुमत से यहाँ पे जो कंपनी का फैसला था उसको मान लिया है। और इस तरह से गौतम दोषी जो सेकंड टर्म के इंडिपेंडेंट डायरेक्टर रहेंगे कंपनी के लिए।
इसके अलावा देखो तो कंपनी को एक देखो थर्टीन विंड टर्बाइन इंस्टॉल करने का एक बड़ा ऑर्डर मिला जिसमें थ्री मेगावाट का ईच विंड टर्बाइन है। तो ये आप देख सकते हो थर्मेक्स कंपनी की तरफ से इनको एक बड़ा ऑर्डर मिला है। और आप ये देख सकते हो तमिलनाडु में ये विंड टर्बाइन को इंस्टॉल करनी है। और आप देख सकते हो ये पहला कंपनी ने ऑर्डर दिया, यानी एक नए क्लाइंट इनके साथ में जुड़ चुके हैं। और ये पूरा एक हंड्रेड मेगावाट का ऑर्डर है, ये सिर्फ आप देख सकते हो थर्टी नाइन मेगावाट का नहीं है बल्कि ये पूरा हंड्रेड मेगावाट का ऑर्डर है। यानी इसकी जो पहली प्रोसेस का फर्स्ट फेज में आपको थर्टीन मेगावाट के जो आप विंड टर्बाइन इंस्टॉल करके देंगे, जिसकी एक तीन मेगावाट का एक ही है, इस हिसाब से थर्टी नाइन मेगावाट का टोटल ये पहला होगा, ये प्रोजेक्ट पूरा होगा। उसके बाद में और आगे दिए जाएंगे, क्योंकि टोटल हंड्रेड मेगावाट का इनका विंड सोलर हाइब्रिड का प्रोजेक्ट मिला है सुजलॉन को। सबसे बड़ी बात है कि ये जो इनको ऑर्डर मिला इसमें इक्विपमेंट सप्लाई करनी है, उसको इंस्टॉल करके देना और उसको लाइफ टाइम मेंटेनेंस सर्विस भी प्रोवाइड करनी है। ये सबसे बड़ी बात है, यानी रेवेन्यू लगातार जनरेट होगा सुजलॉन का। यहाँ पे इस मौके पे first energy five private limited के रवि धामराजू का कहना है कि इंडिया के अंदर वो पोटेंशियल है कि कम से कम तीन सौ गीगावाट विंड एनर्जी की इंस्टॉल कैपेसिटी पाई जा सकती है और हमारी कंपनी इसमें तेज़ी से आगे बढ़ रही है और आने वाले समय सुजलॉन के साथ मिलकर हम इसमें और आगे जाएंगे। यानी आने वाले समय में और बहुत सारे यहाँ पे देख सकते हो कि प्रोजेक्ट आ सकते हैं और ये काफ़ी बड़ा अपॉर्चुनिटी है सुजलॉन के लिए भी। अब यहाँ पे एक बड़ी रिपोर्ट और निकल के आ रही है, जैसे कि देखें तो दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार इक्कीस के बीच में इंडिया की रिन्यूएबल कैपेसिटी है जो दो सौ पचास प्रतिशत बढ़ी है, लेकिन इस समय देखें तो पूरे वर्ल्ड के अंदर चौथे नंबर पे आ चुके हैं। हमारे ग्रीन एनर्जी के सेक्टर में जो हमारी कैपेसिटी है वो वर्ल्ड की चौथे नंबर की सबसे बड़ी कैपेसिटी पाने वाला देश बन चुका है। और आप देख सकते हो कि इसमें तेज़ी से आगे बढ़ा भी जा रहा है, लेकिन इसमें बहुत सारे चैलेंजेस भी निकल के आ रहे हैं। तो ये जो एशियन डेवलपमेंट बैंक की तरफ से जो यहाँ पे ये रिपोर्ट निकल के आई है उसमें कहा जा रहा है कि बहुत सारे चैलेंज है जिनको पार करने के बाद में ही सरकार कोशिश कर सकती है, उसका नतीजा भी देखने को मिल सकता है और इंडिया उस कैपेसिटी को पा सकता है, यानी जो सरकार की तरफ से कोशिश की जानी चाहिए। तो आप देख सकते हो ये जो आर्टिकल पेश किया गया जिसमें प्रदीप ठाकरा ने जो regional adviser energy transition and financing का, इसके अलावा प्रवीण मनिकपुरी जो सीनियर प्रोजेक्ट ऑफिसर है स्किल डेवलपमेंट के साउथ एशिया डिपार्टमेंट the जो आप देख सकते हो कि जो एशियन डेवलपमेंट बैंक है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि अभी इसमें जो सबसे बड़ी जो चैलेंजेस है कि एक तो अफोर्डेबल फाइनेंसिंग प्रोवाइड करना होगा कंपनियों को, और सबसे बड़ी बात है कि लैक ऑफ इंस्टीट्यूशन, और जो फाइनेंसिंग एक्टिविटी किस तरह बढ़ाने के, लो कार्बन जो ग्रोथ एरियाज है उसको इसमें उसको चुनना, टेक्नोलॉजी की रिस्क है, यानी अभी भी बहुत सारी प्रॉब्लम है। यानी अभी भी सरकार की तरफ से पॉलिसी में बदलाव करना होगा और एक अच्छा फाइनेंसिंग जो प्रोवाइड करना होगा, यानी कम प्राइस में अफोर्डेबल फाइनेंस प्रोवाइड करना होगा, तभी ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्टर इस तरफ आए और उनको कार्बन बेनिफिट देना चाहिए। तो ये सारी जो बातें सरकार की तरफ से और बढ़ाई जाएगी तब जाके ये जो गोल है ये अचीव किया जा सकता है सरकार का। तो यहाँ पे सरकार को अगर अपना गोल सेट करना है तो सोलर सिटीज पार्क बनाने होंगे। इसके अलावा नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन जो लॉन्च किया है यह एक एक मील का पत्थर साबित हो सकता है। इसके अलावा ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर बनाने होंगे। इसके अलावा इन कंपनियों को जो इसमें एंट्री करती है या फिर इन्वेस्टमेंट करते हैं उनको इंसेंटिव्स देना चाहिए।
और नई टेक्नोलॉजी को अपनाना चाहिए, पी एल I scheme का बेनिफिट देना चाहिए और मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ के ऊपर आप देखें तो जो आ, उनकी कॉस्ट में कमी आई इसके लिए टैक्स में राहत देनी चाहिए। ये सारी बातें करने के बाद में ही इसमें तेज़ी आ सकती है। तो ये कुछ ऐसे राय है जो निकल के उनकी आ रही है कि इसके माध्यम से अगर ये सरकार सभी रास्ते निकालती है तब तो ये जल्द से जल्द उस टारगेट को अचीव किया जाए। तो सरकार ने अपना टारगेट गोल सेट किया है। अब हम सुजलॉन की बात करें, इसका market cap nine thousand nine hundred forty five rupees के आसपास है और ये कंपनी का मार्केट कैप नीचे आने की वजह से इसकी प्राइस काफ़ी नीचे आई, इसी वजह से नीचे आपको दिखाई देगा। करंट प्राइस की एट पॉइंट थ्री जीरो की है, लो इसका फाइव पॉइंट फोर टू का और हाई ट्वेल्व पॉइंट टू zero का है। यानी समय से स्टॉक देखें तो आप बिल्कुल सेंटर प्राइस में आपको दिखाई देगा ऊपर और निचले लेवल से। इसकी बुक वैल्यू फिलहाल माइनस पॉइंट जीरो सिक्स है और इसका R O C twenty one point nine percent है, फेस वैल्यू टू रुपीज़ है। तो ये आपको ध्यान रखना है, इसकी फेस वैल्यू टू रुपीज़ की है। अब जो कंपनी की जो सबसे अच्छी बात है कि कंपनी लगातार अपने डेट को कम करी है। कंपनी ने सोच लिया कि जल्दी इसको पूरी तरह से डेट फ्री करना है कंपनी को। क्वार्टर रिजल्ट काफ़ी बेहतर दे रही है। इसके अलावा जो एक और सबसे बड़ा अचीवमेंट है कंपनी का, वो इसके डेटर डेज में इंप्रूवमेंट हो चुका है। पहले एक सौ पच्चीस दिन से वो घट के अब छिहत्तर पॉइंट चार डेज पे आ चुका है, यानी सेहत सुधर रही है कंपनी की। और लाइबिलिटीज लगातार कम हो रही है। आप देख सकते हो कि मार्च दो हज़ार इक्कीस में जहाँ पे six thousand six hundred one crore के आसपास थी, जो घट के अब five thousand eight hundred ninety three crore के आसपास आ गई है। इसके अलावा कंपनी के कैश फ्लो में अच्छी खासी वृद्धि हुई है। मार्च दो हज़ार इक्कीस में जहाँ पे एक सौ अस्सी करोड़ का कैश फ्लो था कंपनी के पास, वही समय दो सौ अड़तीस करोड़ के आसपास है। तो ये सारी बातें साबित करती है कि सुजलॉन मजबूत हो रही है अंदर से। और सबसे जो बड़ी बात है, पिछले दस साल में सबसे शानदार प्रदर्शन इस समय सुजलॉन ने किया है। दस साल के हिसाब से इसका सेल्स ग्यारह परसेंट डाउन था, फाइव ईयर के हिसाब से भी ट्वेल्व परसेंट डाउन था, लेकिन नाइन ईयर के हिसाब से नाइन परसेंट पॉजिटिव, तो इस T T M twenty nine percent positive, यानी सेल्स दस साल में सबसे शानदार इस समय सुजलॉन का दिखाई देगा। प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो टेन ईयर के हिसाब से सिक्स परसेंट है और अगर हम फाइव ईयर की बात करें तो यहाँ पे आपको कोई अपडाउन नहीं देखने को मिलेगा, लेकिन थ्री ईयर के हिसाब से ट्वेंटी फाइव परसेंट पॉजिटिव था, जो इस T T M forty percent positive है। तो सेल्स और प्रॉफिट पिछले दस साल में सबसे शानदार इस समय कंपनी का दिखाई दे रहा है। तो सब कुछ बढ़िया है, तो प्राइस कैसे नीचे रहेगी? बिल्कुल प्राइस बढ़ेगी आने वाले समय, डेफिनेटली ये अच्छा रिटर्न दे सकता है और इसीलिए एफ I की पहली पसंद बना और एफ I बाजार में फिर से लौट के आए तो ये स्टॉक अप डालने की संभावना भी बनी है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.